अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा तालिबात, जमात दहम टेंथ स्टैंडर्ड के मराठी कंपोजिट सात Badlne Mhnje prashan uttar swadhyay के वीडियो में आप तमाम का इस्तकबाल है। उम्मीद है पिछला वीडियो पसंद आया होगा। हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए शुरुआत करते हैं Badlne Mhnje prashan uttar swadhyay। प्रश्न पहिला, खालील आकृती पूर्ण करा। बदललेल्या पेनमध्ये आढळलेली वैगुण्ये, यानी जो बदल गया, जो बदला हुआ पेन था उसके अंदर जो कौन सी खराबियाँ खामियाँ नज़र आई वो बयान करना है। पेन वज़नदार होते, यानी पेन वज़नदार हो गया था। वळण पहिल्या पेन सारखे नव्हते, यानी उसकी बुन बनावट पहले पेन के जैसी नहीं थी। रंग शोभेसा नव्हता, यानी उसका रंग पहले पेन के जैसा नज़र नहीं आ रहा था। शाही थोड़ी फिकट होती, यानी उसकी स्याही फीकी दिख रही थी। अक्षर किराटे उमटत होते, यानी उसके जो अल्फाज वो लिख रहा था वो टेढ़े तिरछे पड़ रहे थे। लेखकाच्या मते Badlne Mhnje, यानी लेखक क्या कहता है, बदलना किसे कहते हैं। Badlne Mhnje फुलणे बहरणे, यानी फू फलना फूलना बहरना, यानी जो बेहतर तरक्की करना। कात टाकणे, यानी अपनी कामयाबी को भुनवाना। जुने सोडून नवे होणे, पुरानी बातों को नज़रअंदाज करके नई चीज़ों की तरफ बढ़ना। दुसऱ्यांच्या दुसऱ्यांच्या भावनाशी समरस होणे, दूसरों की जो भावनाएं हैं उनसे मेल जोल रखना, उनके आदत व अतवार को कबूल करना। बदल स्वीकारण्यास स्वीकारण्याच्या बाबतीत लेखक व निसर्ग यांची तुलना करा, यानी जो तब्दीली है उसे कबूल करने के लिए लेखक और निसर्ग, यानी जो मुसन्निफ़ है और जो फितरत है, इनके बीच में हम तक़ाबुल करेंगे, दोनों को देखेंगे कि दोनों में क्या फ़र्क है। लेखक क्या कहता है, बदल स्वीकारण्यास मन कुरकुर करीत होते व अस्वस्थता वाढली होती, यानी तब्दीली कबूल करने के लिए दिल मान नहीं रहा था और बेचैनी बढ़ गई थी। साधा बदल पचवायला मन तयार न होते, थोड़ी सी भी तब्दीली बर्दाश्त करने के लिए दिल तैयार नहीं हो रहा था लेखक का। अब निसर्ग यानी फितरत क्या कहती है, नवे नवे बदल सहजगत्या स्वीकारतो, नई नई तब्दीलियाँ आसानी से कबूल कर लेता है। हिवाळा संपला की उन्हाळा सामावून घेतो, सर्दी ख़त्म होते ही गर्मी जल्दी ही समा ले समो लेता है। उन्हाळा गेला की पावसाळ्यात रंगून जातो, गर्मी ख़त्म होते ही बरसात में ये मगन हो जाता है।
पाठाच्या आधारे खालील तक्ता पूर्ण करा। यानी सबक के मुताबिक जो दिया गया तख्ता है, टेबल है, उसे जदवल है, उसे मुकम्मल करना है। पहला पहला क्या है? पावसाळा सुरू झाल्यानंतर निसर्गात झालेले बदल। यानी जैसे ही मौसम बरसात शुरू होती है उस वक्त निसर्ग में यानी फितरत में होने वाली कौन कौन सी तब्दीलियाँ हैं। उन्हाळा सुरू झाल्यानंतर निसर्गात झालेले बदल, यानी मौसम गर्मा शुरू होने के बाद जो फितरत में आने वाली तब्दीलियाँ कौन सी है। पहले का देखते हैं, पावसाळा सुरू झाल्या झाल्यानंतर निसर्गात झालेले बदल, यानी मौसम बरसात शुरू होने के बाद जो फितरत में होने वाली तब्दीलियाँ हैं वो कौन कौन सी है। पहला है आकाशातून रेशीम धारा बरस बरसतात, यानी आसमान से रेशम की तरह पानी बरसता है। विजांचा कडकडाट व ढगांचा गडगडाट होऊन नदी नाले धबधबे वाहू लागतात, यानी बिज बिजलियाँ कड़कड़ाती है, बादल गड़गड़ाते हैं और नदी नाले और धबधबे यानी आबशार बहने लगते हैं। सृष्टि हिरवीगार होते, यानी पूरा का पूरा समा हर तरफ जो कुदरत है, पूरी ज़मीन है, वो हर तरफ ऐसा लगता है कि हरी मखमली चादर बिछ गई हो। उन्हाळा सुरू झाल्यानंतर निसर्गात झालेले बदल, जैसे ही गर्मी का मौसम शुरू होता है तो फितरत में कौन सी तब्दीलियाँ होती है। असहाय उकाडा होतो, यानी बहुत ही नाकाबिले नाकाबिले बर्दाश्त खुश्की शुरू हो जाती है। उन्हाळ्यातला अंगातली शिरशिरी वेगळी असते, यानी जो <clears throat> दो गर्मी के मौसम में जो जिस्म में होने वाली तब्दीली है वो बहुत ही अलग होती है। हिरवी सृष्टि सारी पिऊन टाकते, यानी जो हरे हरा सरसब्ज़ माहौल है वो पूरा का पूरा ख़त्म हो जाता है। लेखकाच्या मते सप्तरंग म्हणजे काय ते स्पष्ट करा। यानी मुसन्निफ़ के मुताबिक सप्तरंग यानी सात रंग किसे कहते हैं ये बयान कीजिए। सरळ रूप यानी मूळ शब्द लिहा। ये पावसाळ्यात आकाशातून पक्ष्यांचा और झाडांनी, इसके सरळ रूप यानी मूळ शब्द लिखना है। लेखकाच्या मते सप्तरंग म्हणजे एकातून दुसरा बदल आणि त्यातून विकसित झालेले रंगाचे अनुपम सौंदर्य। यानी मुसन्निफ़ के मुताबिक सप्तरंग का मानी है कि एक से दूसरे में होने वाली तब्दीली और उससे बने हुए अलग अलग रंग रंगों से बनी खूबसूरती। अब सरल रूप और मूल शब्द देखेंगे।
वह शब्द क्या है? पावसाळ्यात। उसका सरळ रूप क्या है? पाऊस, यानी पाऊस से पावसाळ्यात बना है। आकाशातून ये आकाश से बना है। पक्ष्यांची यानी ये पक्षी से बना है, तो ये मूल शब्द है। और झाडांनी ये झाड़ से बना है। खाली तक्त्यात मुलांना आवडणाऱ्या आवडणाऱ्या काही गोष्टी ना नावे दिली आहे। त्या गोष्टीविषयी विशेष माहिती देण्यासाठी तुम्ही कोणकोणते शब्द वापराल याची मित्राबरोबर चर्चा करा व तख्ता पूर्ण करा। यानी दिए गया जो तख्ता है, जो टेबल है, उसमें बच्चों को कुछ पसंद आने वाली और कुछ नापसंद होने वाली बातें बयान की गई है। आप अपने तौर पर मुबाहिसा करके लिखिए कि इसमें कौन कौन सी चीज़ें हैं। जैसे कि कुछ बच्चों के नाम है रमेश, अनय, उदय, जोसेफ, हमीद। तो रमेश का दिया है रमेश आंबा गोड पिवळा धम्मक रसरशीत। तो ये आवडणारी गोष्ट और विशेष माहिती सांगणारे शब्द। अब देखेंगे इसके जवाबात। मुलांची नावे, पदार्थ, गोष्ट, विशेष माहिती सांगणारे शब्द। रमेश, रमेशला आंबा आवडतो। गोड आंबा कसा असतो? गोड, पिवळा, धम्मक आणि रसरशीत। अन्य, अन्य एक लड़के का नाम है, उसको क्या पसंद है? चंद्र यानी चांद पसंद है। गोल, टपोरी, रुपेरी, यानी वो कैसा दिखता है? गोल, टपोरी, रुपेरी। उदय, उदय इंद्रधनुष पसंद है उसे, यानी कौस ख़ज़ा के रंग कैसा है वो? रंगीत, सुंदर, मनोवेधक, यानी वो रंग रंगों से भरा हुआ है, खूबसूरत है, दिल मोह लेने वाला। जोसेफ को क्या पसंद है? पाऊस, रिमझिम, मुसळधार और धो धो। हमीद को क्या पसंद है? हमीद गुलाब, सुरेख, सुगंधी, लाल। खालील शब्द समूहासाठी एक शब्द लिहा। यानी ये जो दिए गए शब्द समूह है उसके लिए एक ही शब्द लिखना है। ज्याला लिहिता वाचता येत नाही असा म्हणजे निरक्षर, काशी कशाचीही इच्छा न बाळगणारा, मोजकेच बोलणारा, दुसऱ्यावर उपकार करणारा, परोपकारी। चलिए इसके जवाब देखते हैं। शब्द समूहासाठी एक शब्द, पहले के लिए निरक्षर, दूसरा निरीच्छ, तीसरा मितभाषी आणि चौथा परोपकारी। स्वमत Badlne Mhnje दुसऱ्यांच्या भावनाशी समरस होणे या वाक्याचा तुम्हाला समजलेला अर्थ स्पष्ट करा। दुसरा, माणूस बदल स्वीकारण्यास तयार नसतो हे विधान आपल्या अनुभवाच्या आधारे पटवून द्या। तिसरा, तुमची वर्गात वर्गातील बसण्याची जागा बदलली तर अशी कल्पना करून त्याबद्दल तुम्हाला काय वाटते, काय काय वाटेल ते लिहा। पहले का उत्तर है, आपण आग्रही भूमिका घेऊन बदलला बदलाला विरोध करणे चुकीचे आहे, यानी हमने जो तब्दीली है उसका विरोध करना ये गलत है। उन्हाळा, हिवाळा, पावसाळा या तिन्ही ऋतूत निसर्गात बदल होतात, यानी सर्दी, गर्मी, बरसात ये तीनों मौसम में फितरत में तब्दीलियाँ होती है। पानगळीनंतर झाडही पालवते, यानी जैसे ही बदलणे हा निसर्गाचा मूळ भाव आहे। यानी फितरत क्या है? फितरत में बदलना ये उसकी जड़ बुनियाद में ही है। म्हणून माणसानेही बदलणे आवश्यक आहे। इसीलिए इंसान ने भी बदलना, तब्दीली लाना ज़रूरी है। एकांगी भूमिका घेऊन बदलण्यास नकार देऊ नये। खुद से कोई बात समझकर बदलने के लिए इनकार नहीं करना चाहिए। आपण समाजात राहतो, हम समाज में रहते हैं। दुसऱ्यांच्या सुखदुःखात सहभागी होणे हीच मानवता आहे। दूसरों के सुख दुख में शामिल होना यही इंसानियत है। म्हणून दुसऱ्याचे मन जाणून घेणे यातच माणुसकी आहे। इसीलिए दूसरों के दिलों को जान लेना यही इंसानियत है। त्यासाठी स्वतःची हट्टाला मुरड घालावी लागते। इसीलिए खुद की ज़िद को रोकना ज़रूरी होता है। आपल्या व्यक्तिमत्वात चांगल्या प्रकारे बदल केला तर सहानुभूती जागृत होईल। अपनी शख्सियत में बेहतरी से बदल किया तो जो सहानुभूति है यानी लोगों के लिए वो ज़िंदा हो जाएगी। Badlne Mhnje दुसऱ्यांच्या सुखदुःखांशी एकरूप होणे। बदलना यानी दूसरों के सुख दुख में शामिल होना। म्हणून बदलणे म्हणजे दुसऱ्यांच्या भावनाशी समरस होणे होय। इसीलिए बदलना यानी दूसरों के भावना से आपको मेल जोल रखना है और उनसे आपने अपने आप को जोड़कर रखना ज़रूरी है। माणूस बदल स्वीकारण्यास तयार नसतो। यानी इंसान क्या करता है, तब्दीली कबूल करने के लिए तैयार नहीं होता है। गेल्या वर्षीची गोष्ट, नववीचा निकाल लागण्यापूर्वी एके दिवशी वर्गात नोटीस आली। यानी पीछे ये किस्सा है पिछले साल का कि जैसे ही नौवीं का रिज़ल्ट लगा था उससे पहले ही नोटिस हमारे आ, वर्ग में, हमारे जमात में, क्लास में आ गई थी। सरांनी ती आम्हा विद्यार्थ्यांना वाचून दाखवली और सर ने हम तमाम तुलबा को, विद्यार्थियों को वो पढ़कर सुनाया। पुढच्या शैक्षणिक वर्षापासून विद्यार्थ्यांचा गणवेश, यानी अगले स्कूल के सत्र से जो विद्यार्थी यानी तुलबा का जो यूनिफॉर्म है, गणवेश है, वो क्या रहेगा, बदलणार आहे, यानी वो बदलने वाला है। त्याचा रंग बदलणार आहे, उसका रंग बदलने वाला है। ऐकून सगळे वर्ग सुन्न झाला। ये सुनकर पूरी की पूरी जमात सुन्न हो गई। शांतता पसरली, खामोशी छा गई। मग हळूहळू कुजबुज सुरू झाली और आहिस्ता आहिस्ता बच्चे सरगोशी करने लगे। कुजबुज यानी सरगोशी। कशाला बदलायचा, क्यों बदलना है, आहे तो किती सुंदर आहे, जो है वो कितना खूबसूरत है। नवीन कसा असेल, नया कैसा होगा।
एकाएकी काय झाले? अचानक ये क्या हो गया? वगैरे वगैरे हळूहळू मित्रमैत्रिणी आपसात बोलू लागले। ऐसा बच्चे दोस्त अपने सहेली आपस में बोलने लगे। कोणीही या अचानक बदलाला तयार न होते। कोई भी ये अचानक हुई तब्दीली को कबूल करने तैयार नहीं थे। मलाही जरा अस्वस्थ वाटू लागले। मुझे भी थोड़ी बेचैनी हुई। त्या दिवशी रात्रभर मी विचार करीत राहिलो। और उस दिन रात भर मैं सोचते सोचते रहा। नंतर नवीन गणवेश कसा असेल याची उत्सुकता लागली। यानी एक तजस्सुस पैदा हुआ कि नया यूनिफॉर्म कैसा होगा। विचार करताना माझ्या लक्षात आले की माणूस बदल स्वीकारला सहज सहजी सह सहजी तैयार होत नाही। और मुझे समझ में आया जहन में कि इंसान तब्दीली कबूल करने के लिए आसानी से तैयार नहीं होता। तीसरा प्रश्न है, उसका उत्तर है, तुमच्या वर्गातील बसण्याची जागा बदलली तर। इसका उत्तर देखेंगे। माझ्या शाळेतील वर्गात पहिल्या दिवसापासून मी ठरलेल्या बेंचवरच बसतो। और मेरे जमात के वर्ग के जो मैं हमेशा पहली बेंच पर ही बैठता हूँ। तिथे बसून माझा अभ्यास छान होतो। वहाँ बैठकर मेरी पढ़ाई अच्छी होती है आणि मला खूप छान वाटते। मुझे बहुत अच्छा लगता है। अशी ही माझी वर्गातील बसण्याची जागा बदलली तर, ऐसी मेरी जमात में की जो जगह है वो बदल जाए तो, ही कल्पनाच मला भयंकर वाटते। ये ख़याल ही मुझे बहुत ही ज़्यादा परेशान कर देता है। माझा जीव खाली वर व्हायला लागतो। मेरे माझा जीव खाली वर व्हायला लागतो। मुझे थोड़ा खौफ लगना लगने लगता है। मी अस्वस्थ होतो। मैं बेचैन हो जाता हूँ। एक अनामिक भीती मनात दाटून येते। एक गैर मरई खौफ मेरे दिल में भर जाता है। माझा अभ्यास होऊ शकणार नाही या शंकेने मन भरून जाते। मेरी पढ़ाई नहीं होगी ये शक मेरे जहन में भर जाता है। पण थोड्या वेळाने मन स्थिर झाल्यावर मी विचार करू लागतो। लेकिन थोड़ी देर बाद मैं दिल मेरा जब मुस्तहकम होता है तो मैं ख़याल करता हूँ। मी नेहमी पुढे पहिल्या बाकावर बसतो। मैं हमेशा आगे की पहली बेंच पर बैठता हूँ। मागच्या मुलांनाही पुढे बसावेसे वाटले। पीछे के बच्चों को भी सामने बैठना है ऐसा महसूस होता होगा। तर त्यात काय चूक आहे? तो इसमें क्या गलती है? तो त्यांचा हक्कच आहे। वो उनका भी हक है। शिवाय सरांचा आज्ञा पाळायला हवी। और इसके अलावा जो हमारे उस्ताद है उनके बातों को कबूल करना चाहिए। बदल हा स्वाभाविक आहे और तब्दीली तो ये कुदरती है। ज्या परिस्थितीत आपण हस असू तिथेही अभ्यास नीट करूच। और जिस हालत में रहेंगे वहाँ पर पढ़ाई सही करेंगे। असाला असा मला आत्मविश्वास वाटला व माझे मन मन शांत झाले। ऐसा मुझे एतमाद हुआ और मेरे दिल को सुकून नसीब हुआ। उम्मीद है ये वीडियो पसंद आया होगा। अगले वीडियो में दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए गुड बाय।